गोंदिया जिले के गोरेगांव तहसील के वन परिसरों में स्थित पर्यटक स्थलों पर दिनांक 31 दिसंबर की सुबह से ही वन विभाग का कड़ा बंदोबस्त दिखाई दे रहा है। यहाँ वन विभाग द्वारा वन संपत्ति की सुरक्षाओं के मद्देनजर यह बंदोबस्त 30 दिसंबर से 1 जनवरी ऐसे तीन दिनों रहने वाला है। ऐसे में वन परिसरों में न्यू ईयर की परियों पर पाबंदी लगा रखी है, जिसके चलते 31 दिसंबर को होने वाली पार्टियों पर पानी फिरता नजर आ रहा है।
गौरतलब है कि पिछले अनेक वर्षों से यह साल का अंतिम दिन का जश्न मनाने की एक परंपरा सी बन गई है। यह अधिकतर कॉलेज स्टूडेंट व युवा पीढ़ी 31 दिसंबर का जश्न वन परिसरों में मनाना पसंद करते हैं, जिसमें पांगड़ी तालाब, कटंगी डैम, चुलबन डैम, जामरापानी तालाब, गुमर्रा डैम, मांडो देवी जंगल परिसर, पोंगेजरा वन परिसर जैसे पर्यटन स्थलों पर भारी मात्रा में लोग इकट्ठा होते आ रहे हैं, जिसमें म्यूजिक, डांस जैसे शोर शराबे के साथ साल के अंतिम दिन का जश्न मनाया जाता है। ऐसे में हर वर्ष बड़ी मात्रा में वन संपत्ति को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। साथ ही वन्य प्राणियों को भी पार्टियों के शोर शराबे से नुकसान पहुंच सकता है, जिसके चलते वन विभाग द्वारा तहसील के जंगल परिसरों में स्थित सभी पर्यटन स्थलों पर नए वर्ष के पार्टियों पर पाबंदी लगा दी गई है, जिसमें यह पाबंदी 31 दिसंबर से 1 जनवरी 2023 तक लगी रहेगी। साथ ही यहाँ जंगल परिसरों में पार्टियां मनाने जाने पर वन विभाग द्वारा भारी जुर्माना लगाया जाना है। यह पांगड़ी तालाब से लेकर चूलबन डैम, कटंगी डैम जैसे सभी जगह पर वन विभाग का कड़ा पहरा दिखाई दे रहा है। यह जगह जगह जंगल परिसरों में भारी मात्रा में वन कर्मी तैनाती दिखाई दे रही है। ऐसे में 31 दिसंबर के जश्न पर पानी फिरता नजर आ रहा है, जिसमें युवा पीढ़ी निराश नजर आ रही है। INBCN NEWS के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।